Hello friends, I PK Chaudhary welcomes you all to our YouTube channel Creative Study AK. So guys, आज हम कर रहे हैं सॉलिड स्टेट। सेकेंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने जो डिस्कस किया था वो थोड़ा सा देखते हैं। फर्स्ट हमने डिस्कस किया था क्लासिफिकेशन मैटर की, ठीक है, यानी सॉलिड, लिक्विड और गैस। सेकेंड हमने जो डिस्कस किया था लास्ट वीडियो में वो था properties of solid, properties of solid, ठीक है। और फिर हमने किया था क्लासिफिकेशन क्रिस्टलाइन एंड अमरफस, ठीक है, क्रिस्टलाइन एंड अमरफस, उनके बीच में जो उनकी प्रॉपर्टीज़ है वो भी हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर ली थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो ज़रूर देखें। आज हम करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिस्टल्स, ठीक है। अब जो क्रिस्टल्स है उनको क्लासीफाई करेंगे तो उसमें हम करेंगे चार टाइप्स के हमारे क्रिस्टल्स हैं। एक हमारे पास है ionic crystal, covalent crystal, molecular crystal and metallic crystal. ये हम किसके बेसिस पे डिस्टिंग्विश कर रहे हैं? एक तो हम कर रहे हैं नेचर ऑफ क्रिस्टल्स, यानी नेचर ऑफ पार्टिकल्स जो हमारे मैटर के अंदर, क्रिस्टल के अंदर प्रेजेंट है उसके बेसिस पे कि एटम है, आयन है, मॉलिक्यूल है, ठीक है। और एक है हमारे पास इनके बीच में बाइंडिंग फोर्स कि जो एटम्स है, मॉलिक्यूल्स है, कॉन्सिक्वेंट पार्टिकल्स जो है उनके बीच में फोर्स क्या है, किस टाइप का फोर्स एग्जिस्ट कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम क्लासिफाई करते हैं क्रिस्टल को फोर टाइप्स में। फर्स्ट है ionic, covalent, molecular and metallic. Okay, अब हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज करेंगे, ठीक है। इसमें से आपका एक या दो नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, उसकी प्रॉपर्टीज आप बताने, डेफिनेशन आ सकती है, एग्जाम्पल आ सकता है, ठीक है। सो, सबसे पहले देखो ionic crystal. Ionic crystal, ionic से हमें थोड़ा सा पता ही चल रहा है कि किससे होगा, आयंस प्रेजेंट होंगे इस क्रिस्टल्स में। क्या होंगे, जो मेन कॉन्सिक्वेंट पार्टिकल हम बात करते हैं ना, एटम है, मॉलिक्यूल है, आयंस है, तो आयनिक क्रिस्टल में क्या प्रेजेंट होगा, आयंस प्रेजेंट होंगे, ठीक है, आयंस प्रेजेंट होंगे। तो इसके लिए क्या है, फर्स्ट देखो, it is formed by opposite charge ions, यानी अपोजिट चार्ज्ड आयंस। जो हमारे आयंस हैं वो अपोजिट चार्ज के होंगे। अगर एक पॉजिटिव है तो उसके साथ जो उसके नेबर में बाइंड होगा वो क्या होगा, नेगेटिव होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है, कभी भी पॉजिटिव और पॉजिटिव आयंस नहीं कंबाइन करेंगे, क्रिस्टल नहीं बनाएंगे। हमेशा क्या होगा, अगर मेरा एक क्या है पॉजिटिव है तो उसके नेबर में नेगेटिव आयन ही प्रेजेंट होगा। इतनी बात समझ आई? जो हमारे आयनिक क्रिस्टल्स हैं वो किससे बनते हैं? वो अपोजिट चार्ज्ड आयन से बनते हैं, ठीक है। कटायन और अनायन बोलते हैं। कटायन पे कौन सा चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है। अनायन पे नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। आप इसको याद करने के लिए एक छोटा सा ए एन भी यूज कर सकते हो। एन जो हम कॉमन ए एन दा यूज करते हैं, एन, एन में क्या है? ए से अनायन, एन से नेगेटिव चार्ज। या फिर आप क्या कर सकते हो, कटायन लिखो, कटायन की स्पेलिंग टी, टी क्या सिंबल है? पॉजिटिव की तरह है ना, तो क्या होगा, कटायन पे चार्ज पॉजिटिव। सिंपल सिंपल चीजें हैं, लेकिन कुछ बच्चों को मतलब कंफ्यूजन हो जाती है हमें भी कि कौन सा चार्ज किस पे है। तो इसमें याद करने का एन याद कर लो, कटायन याद कर लो, जो आपको इजी लगे वो आप लर्न कर सकते हो। ऐसे ही जैसे अनायन लिखा मैंने, अनायन में क्या है? आई है। अगर मैं इसको ऐसे देखूं तो क्या है, ये नेगेटिव चार्ज है, यानी अनायन में क्या है, नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट समझ आ गया कि आयनिक जो क्रिस्टल्स हैं वो किससे बने होते हैं, चार्ज्ड आयन से बने होते हैं। और कंडीशन क्या है कि जो चार्ज्ड आयन है ना वो अपोजिट चार्ज के होंगे। अगर नेगेटिव है तो उसके पड़ोस में क्या होगा, पॉजिटिव होगा। अगर पॉजिटिव है तो उसके पड़ोस में नेगेटिव होगा। यानी पॉजिटिव और पॉजिटिव नहीं मिल सकते, नेगेटिव और नेगेटिव नहीं क्रिस्टल बना सकते अकेले, उनके पड़ोस में क्या होगा, उनके अपोजिट वाला ही प्रेजेंट होगा। ओके, अब सेकेंड पॉइंट क्या है? सेकेंड पॉइंट है हमारे पास कि जो आयनिक क्रिस्टल्स होते हैं ना उनमें क्या होता है, स्ट्रॉन्ग कूलम्बिक फोर्स होता है। आपने पढ़ा होगा फिजिक्स में भी हम पढ़ते हैं, कूलम्ब्स लॉ पढ़ते हैं। कूलम्ब्स लॉ में क्या करते हैं हम, एक फोर्स की वैल्यू निकालते हैं। वो फोर्स क्या है, F is equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by में आर स्क्वायर, है ना। ऐसा ही कुछ फॉर्मूला होता है, ऐसा ही फॉर्मूला होता है। अब ये देखो F जो है ये क्या है, फोर्स है, जिसको हम कूलम्बिक फोर्स भी बोल सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बोलते हैं उसमें हम, ठीक है। Electrostatic force one by four pi epsilon naught, ये कांस्टेंट होता है, इसको हम के से डिनोट भी करते हैं, के से भी लिख सकते हैं, K is equal to one by four epsilon naught, ठीक है। Q1 Q2 दो चार्ज प्रेजेंट होते हैं, जो दो चार्ज हैं उनको हमने Q1 and Q2, और R क्या है, इन दोनों चार्ज के बीच का जो डिस्टेंस है वो हमारे पास R होता है, ठीक है। अब देखो आयनिक है, हमने ये पहले फर्स्ट पॉइंट में किया कि जो चार्ज आयन है, चार्ज मतलब एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, ठीक है। सेम चीज कि जो हमारे पास फोर्स है ना वो कौन सा होता है, स्ट्रॉन्ग कूलम्बिक फोर्स होता है।
ठीक है, अट्रैक्शन जो फोर्स की है वो स्ट्रॉन्ग होती है आयंस के बीच में। ये दो पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। अगर डेफिनेशन आती है तो आप ये डिफाइन करोगे, ओके। अगर डेफिनेशन आती है एक मार्क्स में तो आपको ये चीज़ें लिखनी है, ये दोनों पॉइंट और उसके एग्जाम्पल्स लिखने हैं, ठीक है। आगे हम डिस्कस करेंगे प्रॉपर्टीज। अगर क्वेश्चन बड़ा आता है, दो नंबर में आता है, तीन नंबर में आता है, तो प्रॉपर्टीज लिखनी है। डेफिनेशन में प्रॉपर्टीज नहीं लिखते होते, ये चीज़ ध्यान रखना। एग्जाम्पल देखो अब क्या है, एग्जाम्पल आयंस के पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस बनाएंगे तो NaCl, KCl, NaF, KBr, यानी पॉजिटिव नेगेटिव। अब इस पे क्या है, Na पॉजिटिव होता है, Cl नेगेटिव होता है, K positive, Cl negative, Na positive, F क्या होता है, फ्लोरीन, नेगेटिव, पॉजिटिव, नेगेटिव। समझ आया क्या बना रहे हैं? ये क्या है, एक एग्जाम्पल है आयनिक क्रिस्टल का। अब इसमें एग्जाम्पल्स में देख लो, कहीं भी पॉजिटिव पॉजिटिव हो या नेगेटिव नेगेटिव हो, ठीक है। ऐसा नहीं होता एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव ही मिलकर हमारे पास आयनिक क्रिस्टल्स बनाते हैं। इतना समझ आ गया? ओके, नेक्स्ट देखो अब हमारे पास क्या है, प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज में क्या करेंगे, फर्स्ट प्रॉपर्टी है दे आर हार्ड। क्या होते हैं, हार्ड। हार्ड क्यों होते हैं? सेकेंड पॉइंट हमने डिस्कस किया कि जो हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है वो क्या है, आयंस के बीच में स्ट्रॉन्ग होता है। किसी चीज़ के बीच में, आयंस के बीच में, एटम्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में अगर फोर्स क्या है, स्ट्रॉन्ग है, तो वो क्या होगा, पार्टिकल्स को एक दूसरे के क्लोज रखेगा। क्लोज रखेगा तो वो क्या होगा, एक रिग्ड सब्सटेंस बनेगा। उसको मैंने क्या लिख दिया कि ये क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। समझ आ गया? They have high melting point and boiling point. ये भी चीज़ क्लियर है कि हार्ड है कोई चीज़ तो उनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। They are insulators in solid state, insulators in solid state but conduct electricity in molten state. ये आपका रीजनिंग का क्वेश्चन भी बन सकता है कि जो हमारे आयनिक क्रिस्टल्स होते हैं वो क्या है, अगर सॉलिड स्टेट में है तो क्या कर रहे हैं, इंसुलेटर, यानी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेंगे। लेकिन अगर वो मोल्टन स्टेट में है तो इलेक्ट्रिसिटी को वो कंडक्ट करेंगे। अब इसका रीजन कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि ऐसा क्यों होता है? अब देखो नॉर्मल सी बात है, कोई चीज़ सॉलिड है, है ना, सॉलिड की प्रॉपर्टीज हमने पढ़ी थी कि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल क्लोज होते हैं।
क्लोज होते हैं ना, क्लोज होते हैं तो वो क्या नहीं होते, फ्रीली मूव नहीं कर सकते। आपको ये वर्ड याद करना है, फ्रीली मूव नहीं कर सकते जो आयंस हैं सॉलिड स्टेट में, ठीक है। फ्रीली मूव नहीं करेंगे यानी क्या है, फिक्स है अपनी जगह पे, क्या है, फिक्स है। अगर फिक्स है, मूवमेंट ही नहीं हो रही तो Electricity भी कंडक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन मोल्टन स्टेट में क्या हो जाते हैं, आयंस एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, फ्री हो जाते हैं, मूव करने लग जाते हैं। मूव करेंगे, हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाएंगे तो वो Electricity कंडक्ट करेंगे। तो ये किस पे डिपेंड करता है, ये मूवमेंट ऑफ आयंस पे डिपेंड करता है। अगर हमारे आयंस फ्रीली मूव कर रहे हैं तो वो Electricity को कंडक्ट करेंगे, अदरवाइज वो Electricity को कंडक्ट नहीं करेंगे। समझ आ गया? दोबारा से सुन लो। अगर हमारे पास सॉलिड स्टेट है, सॉलिड स्टेट है, पार्टिकल्स एक दूसरे के पास है, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उनके बीच में, वो फ्रीली मूव नहीं कर सकते। फ्रीली मूव नहीं करेंगे तो क्या करेंगे, Electricity कंडक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। वो एक जगह पे है, मूव नहीं करेंगे। ओके, अगर हम क्या करें, मोल्टन स्टेट की बात करें, मोल्टन स्टेट में हमारा क्या हो जाता है, पार्टिकल्स मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। पार्टिकल्स मूव करेंगे, हमने क्या लगाया, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगाया, इलेक्ट्रिसिटी फील्ड जिसको हम बोलते हैं, फील्ड प्रोवाइड किया उसको, और क्या करेंगे वो फिर Electricity को कंडक्ट करेंगे। यानी मूवमेंट डिपेंड करती है, आयंस की मूवमेंट डिपेंड करती है, मेन चीज। Okay, they are soluble in water and other polar solvents, ठीक है। वाटर पे क्या है, सोल्यूबल है, मिक्स हो जाते हैं, और अदर पोलर सॉल्वेंट्स है जो, उन पे भी, जैसे अल्कोहलिक का ले लो, C H three O H है अदर एग्जाम्पल में, ठीक है। पोलर के, पोलर कौन से होते हैं, पोलर सॉल्वेंट्स अगर आपको नहीं पता तो नॉर्मल सी यहाँ आप डेफिनेशन नहीं दोगे कि क्या होते हैं, लेकिन नॉलेज के लिए पता होना चाहिए कि पोलर सॉल्वेंट्स वो होते हैं जिसमें जो मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं ना, उनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस हो। जैसे एच टू ओ है, है ना, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होता है वो लार्ज होता है, ठीक है, उनको हम बोलते हैं पोलर सॉल्वेंट। अगर हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ना हो मॉलिक्यूल्स के बीच में, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो कि जो वैल्यू है वो सेम हो, ऑलमोस्ट सेम हो, तो उसको हम बोलते हैं नॉन पोलर सॉल्वेंट। समझ आ गया? जो हमारे आयनिक क्रिस्टल है वो वाटर के अंदर या फिर मैं कह दूं पोलर सॉल्वेंट्स के अंदर सोल्यूबल होते हैं, मिक्स हो जाते हैं, घुल जाते हैं, ठीक है। और अगर उससे अपोजिट क्या होएगा, non polar solvent. Non polar solvent में वो थोड़ा सा घुल जाएंगे, या बोल सकते हैं हम स्लाइटली तो सोल्यूबल होते हैं, या फिर कंप्लीटली क्या होंगे, इनसोल्यूबल होते हैं। समझ आ गया? नॉन पोलर के एग्जाम्पल क्या हो जाएंगे, बेंजीन, ओके, और क्या कर लेंगे, सी सी एल फोर भी दे सकते हो। ये एग्जाम्पल है नॉन पोलर के, नॉन पोलर सॉल्वेंट। समझ आ गया? पोलर में सोल्यूबल हैं, नॉन पोलर में कंप्लीटली सोल्यूबल नहीं होते, स्लाइटली सोल्यूबल बोल सकते हैं, या फिर हम क्या कहेंगे, insoluble in polar solvents. Okay, next क्या है देखो, नेक्स्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है, they the aquatic solution of ionic crystals, यानी वाटर के अंदर आप मिक्स कर दें। एक्वेटिक कब होता है, जब वाटर के अंदर प्रेजेंट हो हमारे आयनिक क्रिस्टल, अगर वाटर के अंदर वो मिक्स कर दें तो क्या बनेगा, एक्वेटिक सॉल्यूशन बनेगा। Of ionic crystal is good conductor of electricity, ठीक है, यानी वो क्या है, Electricity का गुड कंडक्टर बन जाता है। इसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न जो है, जो हमारे पास वाटर है H two O, H two O का जो है H two O, H two O का डाइइलेक्ट्रोलिक, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, हाई होती है, ठीक है। उसका जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है वाटर का वो क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है। अगर किसी भी मॉलिक्यूल का, कंपाउंड का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू ज़्यादा होती है तो उसकी वजह से हमारा जो फोर्स है ना वो क्या हो जाता है, वीक हो जाता है। ये चीज़ रिलेशन हमेशा याद रखना, जो फोर्स है पार्टिकल्स के बीच में वो क्या हो जाता है, वीक हो जाता है। एरो डाउन का मतलब डिक्रीज हो जाता है पहले से, समझ आई? यानी अगर मैंने आयनिक क्रिस्टल है वाटर के अंदर मिक्स कर दिया, हमने ये चीज़ पढ़ ली, वाटर क्या है, एक पोलर सॉल्वेंट है, पोलर सॉल्वेंट में हमारे आयनिक जो क्रिस्टल्स हैं वो कम्प्लीटली क्या है, सोल्यूबल होते हैं, वो सोल्यूबल हो गया, एक एक्वस सॉल्यूशन उसने बना लिया। अब एक्वस सॉल्यूशन उसने बनाया, उसके बाद जो सॉल्यूशन बन गया वो गुड कंडक्टर ऑफ Electricity है। क्या है, गुड कंडक्टर ऑफ Electricity. अब गुड कंडक्टर ऑफ Electricity है, उसका मतलब क्यों है, क्योंकि जो हमारा वाटर है उसका जो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा होती है, उसकी वजह से जो हमारे पार्टिकल्स के बीच में, आयंस के बीच में फोर्स है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। अगर फोर्स कम हो गया तो पार्टिकल्स क्या हो गए, फ्री हो गए ना, ठीक है, फ्री हो गए, मूवमेंट शो स्टार्ट करेंगे, मूवमेंट स्टार्ट करेंगे तो हमारी Electricity क्या होगी, कंडक्ट करेंगे वो, ठीक है। ये समझ आ गया। ये हमारे पास सिक्स प्रॉपर्टीज है आयनिक क्रिस्टल्स की।
Okay, by this we have completed our ionic crystals. अब नेक्स्ट हम करेंगे, हमारे पास क्या है, कोवेलेंट क्रिस्टल। ओके, जो कोवेलेंट क्रिस्टल है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना रिस्पॉन्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि वीडियो कैसी लगी, क्या इम्प्रूवमेंट चाहिए मुझे, ठीक है, मतलब अपना रिस्पॉन्स ज़रूर शेयर करें। Thank you so much for watching this video.